हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स देखिए, आज हम आप लोगों को बताएँगे कि ब्लाउज़ का जो साइड वाला पल्लर होता है उसको आप कैसे जॉइंट कीजिएगा, कैसे कटिंग कीजिएगा, सारा कुछ बताएँगे। कटिंग एंड स्टिचिंग दोनों ही बताएँगे। तो देखिए, बहुत किसी को दिक्कत होता है कि कटोरी वाला ब्लाउज़ तो बना लेते, बनाना है, पर कटिंग कैसे करना है, साइड वाला पल्लर थोड़ा डिफिकल्ट होता है, कैसे कटिंग करना है, कैसे क्या करना है, समझ में नहीं आता है। क्योंकि उसी में ऐसा कुछ होता है ना कि कितना नाप लेंगे, लंबाई कितना, चौड़ाई, बहुत सारा नाप होता है जो समझने में नहीं आता है अच्छे से। तो इसलिए हम सिंपल सिर्फ साइड वाला पल्लर ही आपको कैसे कटिंग करना है वो हम बताएँगे ये वीडियो में। ये वाला वीडियो में सिर्फ एक ही चीज़ होगा कि आपको साइड वाला पल्लर आपको कैसे कटिंग करना है, परफेक्ट कटिंग हम आपको बताएँगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए बिना स्किप किए। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपको वीडियो में कहीं भी कुछ भी समझने में दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और देखिए, जब भी आप कट कटिंग सीखिएगा तो हमेशा ध्यान दीजिएगा कपड़ा जो है मेरा कॉटन वाला कपड़ा ही होना चाहिए। कॉटन वाला कपड़ा में बहुत अच्छे से होता है कटिंग और अच्छे से सीख भी पाइएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी समझने में भी और सीखने में भी। तो देखिए, मेरा जो साइड वाला पल्लर है वो आपको कैसे हमको काट काटना है, कैसे क्या करना है, सारा कुछ बताएँगे एक ही वीडियो में। देखिए, ये वाला कपड़ा जो है मेरा, कपड़ा को पहले डबल फोल्ड में हमको फोल्ड कर लेना है। इस तरीके से डबल फोल्ड में फोल्ड कर लिए हैं। अब इसको क्या करेंगे कि ब्लाउज का मेरा लंबाई कितना लेना है, ठीक है। अब देखिए क्या कीजिएगा, साइड वाला पल्लर कटिंग करने के लिए लंबाई लेना है ग्यारह इंच। लंबाई हम 11 इंच हर साइज का ब्लाउज में लेते हैं। हर साइज का, आपको बड़ा साइज वाला बनाना है तब भी आपको 11 इंच लेना है, अगर आपको छोटा साइज वाला ब्लाउज बनाना है तब भी आपको 11 इंच ही लेना है। देखिए हर साइज के हम बताएँगे आपको। 11 इंच ले लिए। अब देखिए गले के लिए हम लेंगे पाँच इंच। सेम अगर आपको ये वाला दोनों साइज जो आपको नाप लेना है, बड़ा साइज वाला में भी इतना ही नाप होगा और छोटा साइज वाला में भी आपका इतना ही नाप होगा, इसलिए इतना ही नाप लेना है दोनों साइज में, ठीक है। और ये वाला साइज भी आपको सेम ही लेना है, तीन इंच हो गया। अब देखिए आर्मोल के लिए साढ़े पाँच इंच। यहाँ पे अगर आप हेवी साइज वाला ब्लाउज बना रहे हैं तो आपको लेना है छः इंच, आधा इंच ज़्यादा लेना है, ठीक है। और यहाँ पे आता है मेन बात, यहाँ पे आपको लेना है, अगर आप कम साइज वाला ब्लाउज बना रहे हैं तो आपको साइज में अगर थर्टी या थर्टी टू साइज वाला बना रहे हैं तो चार इंच लेना है। अगर आप हेवी साइज वाला ब्लाउज बना रहे हैं तो आपको पाँच लेना है, ठीक है।
और क्या कीजिएगा, देखिए ये वाला पूरा सीधा लाइन ड्रॉ करना है, कर दिए, यहाँ से मिला देना है, इतना हो गया। अब देखिए क्या है, यहाँ पे जो आर्महोल का गोलाई है यहाँ पे अच्छे से गोलाई दीजिएगा। यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा भी इधर उधर कीजिएगा तो जो आपका ब्लाउज है उसमें झोल आएगा, अच्छे से बैठेगा नहीं गला। इसलिए ध्यान दीजिएगा कि जो गला है उसको हमको अच्छे से गोल करते हुए ले जाना है, ठीक है। अब देखिए आपका साइज जैसा है उसी हिसाब से आपको यहाँ पे रखना है कपड़ा। आपको अगर कम कपड़ा रखना है तो यहाँ पे कम कपड़ा रखिए, अगर आपको ज़्यादा रखना है तो यहाँ पे ज़्यादा रखिए। इसी से आपका साइज बड़ा या छोटा साइज का ब्लाउज कटिंग होता है। देखिए हम यहाँ पे लेंगे चार इंच, चार इंच ले लिए। अब यहाँ पे हम जहाँ से पाँच इंच लिए थे यहाँ से इसको मिला देना है। देखिए मिला दिए। अब ध्यान दीजिएगा कि जब भी आप ऐसा गोलाई दे दीजिएगा, ये वाला जो मेरा कपड़ा है यहाँ पे मिनिमम कम से कम तीन इंच होना चाहिए। देखिए मेरे तीन इंच नहीं है तो यहाँ पे क्या करेंगे हम अच्छे से गोलाई देंगे और तीन इंच तक ले आएँगे यहाँ पे। देखिए इस जगह पे इसको अच्छे से इस तरीके से गोल करेंगे, ठीक है। अब देखिए मेरा तीन इंच हो गया। यहाँ पे ये वाला चौड़ाई बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे तीन इंच लेना ही पड़ेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे मेरा कटोरी जॉइंट होगा, इस साइड में मेरा कटोरी तो जॉइंट होगा, तो कटोरी जॉइंट होगा तो मेरा इतना इतना कपड़ा तो लगेगा ही जॉइंट करने के लिए, इतना इतना कपड़ा लगेगा जॉइंट करने के लिए, ठीक है। अब मेरा स्लीव्स जॉइंट होगा तब भी मुझे इतना इतना कपड़ा चाहिए होगा जॉइंट करने के लिए, इतना कपड़ा जॉइंट करने के लिए चाहिए एक्स्ट्रा, तो मेरा कपड़ा फिनिशिंग कितना में आएगा, इतना में आएगा। तो और अगर मेरा कपड़ा ही इतना बड़ा रहेगा तो फिर इतना इतना लीजिएगा आप सिलाई करने के लिए, तो कपड़ा आपका छोटा हो जाएगा यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे मिनिमम आपको तीन इंच लेना ही पड़ेगा, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाला जो चौड़ाई है यहाँ पे तीन इंच हमको लेना है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक नापिएगा, देखिए साढ़े पाँच इंच है, एकदम परफेक्ट कटिंग है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक भी साढ़े पाँच इंच है, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक मेरा चार इंच है, जितना हम लिए थे उतना ही है। अब देखिए यहाँ पे आपको सिंपल सिर्फ सीधा कटिंग कर देना है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है ज़्यादा एक्स्ट्रा, ठीक है। यहाँ पे सिंपल कटिंग हो जाएगा। अब देखिए जैसा लाइन ड्रॉ किए हैं वैसे सेम कटिंग कर देना है।
इसको कटिंग कर देंगे अच्छे से। देखिए कटिंग कर लिए हैं। इसका जो जॉइंट है इसको भी हटा लेंगे। देखिए हटा लिए हैं। देखिए साइड वाला पल्लर मेरा कितना अच्छे से कटिंग हुआ है। देखिए बहुत ही अच्छे से कटिंग कर लिए हैं हम। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे वीडियो से कुछ भी सीख पा रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।